दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो स्मॉल कैप कैटेगरी में आज मैंने एक mutual fund को और लिया है जो कि Invesco mutual fund है, asset management company है। इसका मैंने स्मॉल कैप कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट करा है, चूँकि ये फंड भी रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स के पास है हमारे। तो आज जिनके पास ये Invesco स्मॉल कैप है, आज उनके फंड का review होने जा रहा है, तो मुबारक हो आप सभी को। इसके साथ साथ जो नए व्यूअर्स हैं तो वो समझ लें कि किस तरीके से एक सीखना चाहिए। सीखने के पर्पज़ से भी बहुत अच्छा है। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, आप मेरे वीडियो जो कि mutual fund से रिलेटेड है वो ऑलमोस्ट दस मिनट का बनता है, तो अगर आप 1.5 की स्पीड में लगा के रोज़ एक साल तक सुने, ये केवल गीत सुनते रहो आप, अगर ये गीत सुनते रहेंगे तो डेफिनेटली इसके बाद आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप मार्केट में खुद से इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। आपको किस तरीके से mutual fund को सेलेक्ट करना चाहिए, एसआईपी कैसे करें, लमसम कैसे करें, सारे आंसर्स ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि मैं कुछ चीज़ें रोज़ रिपीट करता हूँ, वो जब तक आपके दिल और दिमाग में घुस नहीं जाएंगी वो तब तक मैं रिपीट करता रहूँगा, करता रहूँगा, बिल्कुल करता रहूँगा। तो इसीलिए परमानेंट इस चीज़ को फॉलो करें, क्योंकि आप स्टॉक जब आप बीस से तीस हज़ार रुपये की इवन अगर आप जॉब करते हो तो कम से कम एम्प्लॉयर के पास चार से पाँच घंटे देते हो। तो जब ऐसे फंड में जो कि आपका mutual fund में जब आप invest करें या शेयर मार्केट में invest करें, तो वहाँ पर एटलीस्ट अगर कोई पैसा आपको अर्न हो रहा है तो एटलीस्ट उसके पीछे थोड़ी सी मेहनत भी होनी चाहिए, जो कि नॉलेज के बेसिस पर होनी चाहिए, ठीक। इसीलिए मैं कहना चाहूँगा आपसे कि जो आज मैं बात कर रहा हूँ Invesco India small cap, यही रीज़न है कि मैं हर रोज़ कुछ ना कुछ आपके सामने review ही करता हूँ कि ताकि आपको नॉलेज मिल सके। बस किसी तरीके से आपके पास अगर आप, अगर आप stock market के अंदर जो mutual fund investment है, अगर आप वहाँ पे इंडिपेंडेंट हो गए तो आपको करोड़पति बनाने से कोई नहीं रोक सकता। इवन अगर आप investment करते हैं तो डेफिनेटली आप इंडिपेंडेंट तो हो ही जाएंगे, पर नॉलेज के साथ में अगर इंडिपेंडेंट हो तो कहीं ना कहीं ये लेगेसी ट्रांसफ़र होती है आगे, ठीक है। इसी से related Invesco India small cap fund direct growth की आज मैं चर्चा कर रहा हूँ। मैं हमेशा direct plan को सेलेक्ट करता हूँ, जिसके पास भी Regular plan है तो डेफिनेटली उसे Regular plan से, से स्विच, स्विच ओवर करके, स्विच ओवर करके उसको direct plan पर आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा वो कहीं ना कहीं जो कमीशन mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर को जाता है वो कहीं ना कहीं उसका डायरेक्ट रिटर्न यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। स्मॉल कैप कैटेगरी मैंने ली है तो इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क रहता है स्मॉल कैप कैटेगरी में, पर फिर भी मैं बताता हूँ लार्ज कैप और ब्लू चिप से हमेशा दूर डिस्टेंस मेंटेन करनी चाहिए, क्योंकि जब आप mutual fund की बात करते हो तो कहीं ना कहीं इसको बहुत पढ़े लिखे लोग मैनेज करते हैं, जिसकी वजह से सारा टेंशन और बर्डन आप उनके ऊपर छोड़ दो। आप केवल एसआईपी पे फोकस करो। stock market अगर चूंकि गिर रहा है और जैसे जैसे गिरे एसआईपी उस समय स्पेशली बंद नहीं करनी चाहिए। एनएवी की अगर मैं बात करूंगा तो बाईस रुपये का एनएवी है। यही रीज़न और था मेरे इस फंड को लाने का कि बहुत सस्ता एनएवी है, बहुत सस्ता एनएवी है, केवल बाईस रुपये का मिल रहा है। हालांकि ग्रोथ देखें तो कम है, पर फिर भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है इक्कीस परसेंट का ग्रोथ ठीक है यार, इतना भी बुरा नहीं है। इक्कीस परसेंट के सी ए जी आर के हिसाब से मैक्सिमम इसने रिटर्न दिया है। पर जो मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ, ये केवल फंड अभी आए हुए कुछ ही साल हुए हैं, इसको दो हज़ार अठारह के थोड़ा सा पहले आया है, बिल्कुल लेटेस्ट फंड है ये।
देखने वाला ये रहेगा कि 15 से 16 साल जब इसको हो जाएंगे तब किस तरीके का फंड आएगा। इससे भी, इससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जो नए इन्वेस्टर हैं वो ऐसे फंड में डेफिनेटली दूर रहें, ऐसे mutual fund में डेफिनेटली दूर रहें, और जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं उनको ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो उनको कंटिन्यू करना ही चाहिए, क्योंकि आप कुछ सीखेंगे इस चीज़ से अगर आपको लॉस होगा तो, और प्लस, प्लस अगर आप कहीं ना कहीं से अगर आप स्विच, स्विच ओवर करके दूसरे फंड में जा सकते हैं तो वहाँ से भी आपको एक एक्सपीरियंस मिलेगा। अल्टीमेट डिसीजन आपका ही रहेगा मेरे मित्रों, इसी से रिलेटेड, ठीक है। 21% के सी ए जी आर के हिसाब से इसने मैक्सिमम रिटर्न दिया है आपको। 3 साल में बात करेंगे तो 24% के सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न आ चुका है, जो कि अच्छी चीज़ है। और एक साल में बात करेंगे तो 2% के सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न आया है। तो जो नए लोग हैं मैं बताना चाहूँगा कि सी ए जी आर का मतलब होता है चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। देखो कब तक का है, 12 नवंबर 2018 के थोड़ा सा पहले ही आया होगा उसी के आसपास। फिलहाल 2018 अगर मैं रख के चलूँ तो अभी केवल 2-3 साल ही हुए हैं इस फंड को, तो इस वजह से थोड़ा सा दूर रहने की भी सलाह है। Out of 5 3 star rating value research की तरफ से दी गई है और डेफिनेटली ठीक है, ये रेटिंग 3 ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये Invesco India mutual fund है, चूंकि होंगे तो क्योंकि इस फंड में भी पैसा आया है लोगों का। ये देखिए फंड जो मैनेज किया जा रहा है ताहिर बादशाह के द्वारा एंड प्रणव गोखले के द्वारा। 24 साल का एक्सपीरियंस है इन ताहिर साहब को, आप ऊपर देख सकते हैं इन दोनों फंड मैनेजर का क्वालिफिकेशन, जो कि ठीक है, एक्सपीरियंस भी अच्छा है इनका। पर रिटर्न के कंपेयर में बात करूं तो S B I small cap हो गया, एक्सिस स्मॉल कैप हो गया, क्वांट हो गया, ठीक ठीक। तो ऐसे पराग, इसके साथ साथ केनरा रुबेको का mutual fund हो गया, बैंक ऑफ इंडिया का mutual fund हो गया स्मॉल कैप कैटेगरी का, रदर देन कि वहाँ जाएँ यहाँ आने से, ठीक है, आप वहाँ जाएँ वो ज़्यादा बेटर है अगर आप नए हैं। पुराने हैं तो एक बार रिव्यू खुद का करें और इस रिव्यू के बाद में अगर आप इन्वेस्को में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो मेरे मित्रों मैं आपसे बताना चाहूँगा कि थोड़ा सा सोचें, विचारें, फिर एक प्रॉपर डिसीजन लेके स्विच ओवर करना है कि नहीं करना ये आपको देखना पड़ेगा, ठीक। इसके साथ साथ मैं कहना चाहूँगा मेरे मित्रों 1000 सब्सक्राइबर का यहाँ पर काउंटडाउन चल रहा है और वो ऑलमोस्ट हम लोग 900 के पार हो चुके हैं। यह अभी आप सभी प्यारे सब्सक्राइबर की वजह से पॉसिबल हुआ है। तो मेरे मित्रों थोड़ा सा इत्तू सा और बचा है केवल, अगर आप जो हमारे नए सब्सक्राइबर्स हैं थोड़ा सा एक कमेंट कीजिए आप, ठीक, और कमेंट करने के बाद में एक बेहतरीन सा सब्सक्राइब बटन पर टिक कीजिए ताकि ये चैनल फाइनली 1000 के ऊपर जाते हुए देखने को मिले। आप हैं तो हमारा वजूद है मेरे मित्रों। इसी के साथ मैं बात करूंगा कि वेरी हाई रिस्क रहता है इस mutual fund के अंदर, बिकॉज आपका पैसा इक्विटी में लगता है और equity and mutual fund is subject to market risk. Read all schemes related documents very carefully. 1406 crore का असेट साइज है इस फंड का, काफ़ी छोटा सा फंड हाउस है। और जो इन्वेस्को इंडिया जो एएमसी है, ये Invesco mutual fund, ये टॉप 10 कैटेगरी में नहीं आती है। 0.78% का एक्सपेंस रेशियो है। कैश की होल्डिंग की बात करेंगे 1.61% के हिसाब से कैश होल्ड करके चलते हैं। एक्सपेंस रेशियो इतना कम रिटर्न दिया है फिर भी 0.78% का है, जो कि मुझे लगता है कहीं ना कहीं से थोड़ा सा महंगा है। मेरे मित्रों थोड़ा सा और सस्ता कर सकते थे तो ही अट्रैक्ट होगा आपके पास इन्वेस्टर, क्योंकि जब CKD stock market news channel जब रिव्यू कर रहा है हर mutual fund का तो डेफिनेटली दूध का दूध पानी का पानी तो कर ही देगा। बेंचमार्क की बात करेंगे, S and P B S E 250 small cap total return index को इन्होंने लिया है। अब इन 250 स्मॉल कैप शेयर्स में कौन-कौन से शेयर्स इन्होंने सेलेक्ट करे हैं अभी थोड़ी देर बाद बात कर लेंगे। प्लान ग्रोथ है, ओपन एंड है, आपके पास एक परसेंट एग्जिट लोड ले लिया जाएगा। मोटा मोटा आप इस तरीके से समझो, एक परसेंट का एग्जिट लोड आपसे पड़ जाएगा। एग्जिट लोड का मतलब है जितना भी आपने invest किया होगा, अगर एक साल नहीं हुए हैं और आप पैसा निकालने की कोशिश करेंगे तो एक परसेंट का एग्जिट लोड आपसे ले लिया जाएगा, बाकी पूरा पैसा आपसे पकड़ा दिया जाएगा, यानी कि निन्यानवे परसेंट आपको मिल जाएगा, एक परसेंट कंपनी अपने पास धर लेगी कि जल्दी क्यों जा रहे हो, है ना, क्योंकि कंपनी कहीं ना कहीं गाना गाती है ना, अभी ना जाओ छोड़ के कि दिल अभी भरा नहीं है, है ना। Financial capital goods, material, health care, automobile और कुछ अदर सेक्टर में आपका पैसा रहता है। अदर की भी बात कर ही लेते हैं यार यहाँ से, है ना। Other automobile, construction, service, technology, consumer staples, consumer discretionary, metals and mining, chemicals, cash holding, energy. इन्होंने टेक्सटाइल नहीं लिया, ये देखा आपने, टेक्सटाइल नहीं लिया है, है ना, और केमिकल हालांकि लिया है और उस केमिकल में अच्छा investment है। इसका मतलब है केमिकल स्टॉक अगर 2022 में तो कुछ परफॉर्मेंस नहीं आया, तेईस में अगर परफॉर्मेंस अच्छा आ गया तो डेफिनेटली ये शेयर प्राइस यहाँ से ये मान के चलना जो ये रिटर्न इक्कीस परसेंट का आ रहा है ना, ये ऑलमोस्ट छब्बीस से सत्ताईस परसेंट पहुँच जाएगा। Craftsman automation limited, Timken India limited, Indian bank, Krishna K I M S के नाम से इसको जानते हैं, वी आई पी इंडस्ट्रीज, यहाँ पर इसका पैसा रहता है। कुछ नए शेयर्स की चर्चा होने जा रही है, मुबारक हो आप सभी को, कुछ बेहतरीन फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक आपको दिखने वाले हैं। तो जो stock market में invest करते हैं और वो small cap stock ढूंढते रहते हैं, ढूंढते फिरते हैं, तो देखिए इतने अच्छे फंड मैनेजर ने इतने बेहतरीन small cap stocks को सेलेक्ट करा है, तो यहीं से आप भी अपने लिए कुछ बेहतरीन स्टॉक निकाल सकते हैं। और जो mutual fund में investment रहते हैं तो देखिए आपका पैसा इन शेयर्स में लगता है, इन शेयर्स में गौर से देखो इस वक्त को, फिनल फिनिक्स मिल को, Phoenix mill friends muted muted return देता है, ना बहुत ज़्यादा ऊपर चलता है ना बहुत ज़्यादा नीचे गिरता है। अगर आपने एक बार फिनिक्स मिल में गिरते मार्केट में लगा दिया, यकीन मानना कभी आप उस पोर्टफोलियो को रेड में नहीं देखोगे। Kajaria ceramic, Karur Vysya bank, TeamLease, Rolex ring, K E I industries, Balrampur Chini, metro branch, PNC Infratech, Birla corporation, JB chemicals and pharmaceutical, Mtar technology. Mtar आया, देखा एमटार आया, क्योंकि एमटार ने अभी सोलह सत्रह सौ के आसपास घूम रहा है और एमटार लोगों को ऐसा भरोसा भी है कि ये एमटार बहुत ऊपर जा सकता है, यानी कि तीन हज़ार से चार हज़ार की रेंज में जा सकता है। फंडामेंटल्स देख के तो ऐसा नहीं लगता है, पर चूंकि जो गवर्नमेंट का जो प्रेशर है डिफेंस सेक्टर को और ऊपर ले जाने के लिए, वो न्यूज़ कहीं ना कहीं इसको ऊपर पहुंचा सकती है। K N R construction, Ajanta pharma, city union bank, Orient electric, Webco India, Ratnamani metals, Equitas holdings, D F M foods, ये सारे शेयर्स नए आ रहे हैं। Triveni turbine, Bharat dynamics, Can Fin homes, other में, अदर में क्या है, Tata steel, large cap stock है, इन्होंने शायद पोर्टफोलियो को बैलेंस करने के लिए टाटा स्टील में डाला होगा। DCB bank, Jamuna auto, Infosys, Infosys से भी रिटर्न नहीं आया है, इस वजह से ये शेयर प्राइस इक्कीस परसेंट दे रहा है। JK Lakshmi cement, Gujarat state petro, Vinati organics, Barbeque Nation, Radico Khaitan, home first finance, sapphire food, S Q S India, B F S I limited, ये भी नया स्टॉक आया है। इंगरसोल रैंड, वाह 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 वाह, इंगरसोल रैंड, मेरी नज़र इस शेयर पे बहुत दिनों से, बहुत बेहतरीन कंपनी है इंगरसोल रैंड, पर इंगरसोल रैंड की तरफ से ना रिटर्न नहीं आया है। एक साल पहले तो इसने बेहतरीन रिटर्न दिया, दो सौ तीन सौ परसेंट लोगों का पैसा बना दिया था, पर 2022 के अंदर एक भी रिटर्न नहीं आया। होप सो कि अगर ये इंगरसोल रैंड ना, अगर ये 2023 में भागा तो डेफिनेटली ये शेयर प्राइस भी ऊपर जाएगा, ये रीज़न है। Cipla limited, persistent systems, brigade enterprise, Aclea Kali solutions limited, Eicher motor, Atul, V R L logistics, three sixty one वैम इंडिया, ये भी नई कंपनी आई, तीन सौ साठ वन वैम इंडिया लिमिटेड, ये भी कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, पर कहीं ना कहीं ये कंपनी एक पेनी स्टॉक के तौर पर कैलकुलेट की जाती है। होप्स हो कि ये सारी कंपनियों से अच्छा, कंपनियां अच्छी हैं, बस थोड़ा सा इन्होंने लीक से हटके, लीक से हटके कंपनियां चुन ली और उन कंपनियों से रिटर्न तो आ रहा है, पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा म्यूटेड रिटर्न है। इसी वजह से चाहे आप एक साल में बात करें, तीन साल में बात करें, पाँच साल में बात करें या मैक्सिमम बात करें, तो रिटर्न जो है कहीं ना कहीं इक्कीस परसेंट मैक्सिमम आ रहा है, चौबीस परसेंट के आसपास तीन साल के अंदर आ रहा है, तो यही रीज़न है। बाकी रिटर्न तो ठीक है यार, बीस परसेंट से ऊपर है यार, स्मॉल कैप कैटेगरी है, रिटर्न ठीक आ रहा है, पर फिर भी हमें ऐसी कंपनियों में क्यों पड़ना चाहिए चक्कर में, क्यों पड़े हो चक्कर में जब क्वांट के आगे है नहीं कोई टक्कर में। Quant small cap fund direct plan growth ने देखिए तीन साल में 48.82% के हिसाब से रिटर्न दिए, ऐसी तैसी कर रखी है सबकी भाई क्वांट ने तो। केनरा रुबेको स्मॉल कैप, ये भी एक अच्छा फंड है, तैंतीस परसेंट के आसपास। Bank of India small cap तैंतीस परसेंट के आसपास। नहीं चाहिए, रुकना नहीं चाहिए इन्वेस्को जैसे, सॉरी इन्वेस्को जैसे mutual fund में रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि आप जब आपको ये रिटर्न बना के दे रहे हैं फिर भी अल्टीमेट डिसीजन आपका रहेगा। मैं केवल यहाँ पे आपको रिव्यू दे सकता हूँ बस, अल्टीमेट डिसीजन आपका है क्योंकि पैसा आपका है, प्रॉफिट और लॉस दोनों ही मेरे मित्रों आपके हैं। तो बहुत सोच समझ के किसी भी शेयर्स, किसी भी mutual fund में invest करने से पहले हज़ार बार सोचें, अपने पड़ोस से पूछें, किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछें और किसी ना किसी अपने दिल से पूछें, तब कहीं ना कहीं एक एंट्री। देखिए मेरा हमेशा से मानना है, चाहे mutual fund हो चाहे शेयर हो, एंट्री बहुत ज़्यादा सोच समझ के लें, बहुत सोच समझ के लें। असेट अंडर मैनेजमेंट की बात करेंगे, एक हज़ार चार सौ छः करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट इस फंड का, तो बहुत छोटा सा है। इन्वेस्को इंडिया अगर टोटल में बात करूँ तो छियालीस हज़ार सात सौ सत्ताईस करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है इसका। टोटल 130 स्कीम को मैनेज करते हैं। सोचो Invesco mutual fund जो है एक छोटा सा फंड हाउस है, उसमें भी ये 130 स्कीम को मैनेज कर रहे हैं। कहीं ना कहीं बहुत बड़ा, बहुत बड़ा स्कीम साइज है इनका, और छियालीस हज़ार करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है। होप्स हो कि अगर जो इनके इन्होंने शेयर लिए हैं कुछ अलग करने की कोशिश करी है, अगर इन शेयर से बेहतरीन रिटर्न आया तो ये mutual fund भी आपको हो सकता है तीस परसेंट के आसपास स्मॉल कैप कैटेगरी में रिटर्न दे जाए लॉन्ग टर्म में। अगर ऐसा होता है तो डेफिनेटली इसका जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो एक लाख करोड़ के आसपास डेफिनेटली जाते हुए देखने को मिलेगा। फिर भी बहुत सोच समझ के investment में किसी भी शेयर, किसी भी mutual fund में invest करने से पहले हज़ार बार सोचें, ताकि जब आप निकलते हो ना या जब मार्केट गिरता है तो आप वहाँ से डरते नहीं हो। फिर एक अपॉर्चुनिटी दिखती है कि एटलीस्ट अगर हम mutual fund में हैं तो एस I P बंद ना करें, और अगर हम शेयर्स में इन्वेस्टेड हैं तो उसमें हम बाई ऑन डिप की स्ट्रेटेजी को हम फॉलो करते रहें। इसी के साथ मेरे मित्रों कि आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद और थैंक्स इन एडवांस कि 900 के पार हम लोग आ चुके हैं ऑलमोस्ट, केवल, केवल हमको ऑलमोस्ट 100 सब्सक्राइबर की और ज़रूरत है, 1000 ये आपकी कृपा से है ना, CKD stock group 1 के फाइनली लिख के आएगा। देखते हैं फ्रेंड्स आप किस तरीके से इसको लेके चलते हो। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।